हाथों से पतंग छूट के चले गई। तो गाइस पतंग आ गई, देखिए आधा घंटा हो गया खड़े हुए। ऑमलेट बना रहे हैं क्या है और यहाँ पे ताला लगा हुआ है। अस्सलाम वालेकुम। तो hello guys, welcome to my new blog. तो आज जुम्मा है, तो आज सभी लोगों को मेरी तरफ से जुम्मा मुबारक और मेरी फैमिली की तरफ से भी आपको जुम्मा मुबारक। तो अभी मैंने नहा लिया और मेरे सर पे तेल लगा हुआ था, तो मैंने शैम्पू से हटाया तेल और बाहर मेरे बाल ऐसे हो गए मेरे सिल्की है, सिल्की तो है मगर और सिल्की हो गए। तो गाइस मैंने अभी कपड़े पहन लिए, चश्मा मैंने दूसरा पहना नया, आपको मैंने बताया नहीं था मेरे ख्याल से, हाँ नहीं बताया था मैंने आपको। तो ये चश्मा मेरा नया बनवाया था, मैंने आपको बताया नहीं, उसके लिए सॉरी। तो अभी नमाज़ के लिए देर हो रही है। तो कल हमने मैकेनिक को बाइक बनवाने के लिए दी थी, पूरा इंजन बनवाना था, तो उन्होंने कुछ काम ही नहीं करा, बस सिलेंसर निकाल दिया और मेरे को पता नहीं। फिर मैंने जैसे स्टार्ट करी मैं डर गया, मैंने ये क्या हुआ, फिर मैंने एकदम बंद कर दी, मैंने क्या हो गया भाई, मैं वादे के साथ नहीं देखा तो सिलेंसर ही नहीं है। तो फिर उसके बाद उन्होंने बोला इतवार हफ्ते की रात को ले आना, वो हफ्ते वाले दिन ले आना, हफ्ते वाले दिन सारा काम करके दे दूँगा, इंजन विंजन का सब कुछ, बाइक पूरी वी I P हो जाएगी। तो गाइस जब हम नमाज़ पढ़ के आ जाएंगे तो मैं आपको इस बाइक की आवाज़ सुनाऊंगा कैसी है इस बाइक की आवाज़, सही है। तो गाइस अभी हम लोग नमाज़ पढ़ के आ गए। तो भाई मैंने बोला था मैं इसकी आवाज़ सुनाऊंगा आपको, तो इसमें मेरे ख्याल से पेट्रोल तो मैंने उस दिन निकाल लिया था। मैंने फ़ोन उधर रख दिया, मैं अब मारूंगा, अभी तो हो नहीं रही, अभी होगी। तो आपने सुनी कैसी आवाज़ है इसकी, मैंने आपको सुना के दी। पेट्रोल वेट्रोल कुछ भी नहीं डाला, चौक से उठा के की। तो भाई हम भी पागल हैं, पेट्रोल है नहीं, स्टार्ट मार इसकी के मार रहे हैं डर डर डर। तो गाइस ये देखें, ये नया चश्मा है और ये पुराना चश्मा। पुराना चश्मा देखें इसके आगे कितना छोटा लग रहा है। तो गाइस हम यहाँ पे ऑमलेट बना रहे हैं, दो फा, एक फार्मियों और दो देसी हैं। चले मिक्स करें। तो मैं आपको एक तरीका बता रहा हूँ कैसे बनाते हैं। थोड़ी सी हरी मिर्च डाल दें काटिए और बाकी अंडा डाल के ऐसे फेंटें, किसी चीज़ से भी, ये नहीं छुरी से। यहाँ पे घी रखा हुआ है फ्राई पैन के ऊपर और हाई फिर मैक्स पे कर दें अपने चूल्हे को। हमारे में तो गैस नहीं आ रही ना, तभी हमने गैस मैक्स पे करा हुआ है। तो ये हो गया है, हमने डाल दिया अंडा, तो पूरा अच्छी तरीके से उसके अंदर डाल देना है और ये हमारा ऑमलेट बन के तैयार हो जाएगा। अभी थोड़ी देर बाद देखिएगा। तो देखिए बीच में सर्दी है, वो भी अभी थोड़ी देर में पक जाएगी। पूरा फ्राई पैन के बराबर बना है, ऐसा लग रहा पूरा जर्दी वाला अंडा। देखो बीच में जर्दी और साइड में सफेदी।
लाइट गई और लाइट गई। तो हम इसको निकालेंगे इस प्लेट में, बड़ी सी प्लेट में। वहाँ से मैन वॉल हमने बंद कर दिया और ये निकल रहा है, और ये निकला निकला दाश। गाइस ये हमारा हमारा ऑमलेट बन गया, तो लो हम खा रहे हैं और आप बाद में मिलिएगा। तो गाइस मैं अभी जा रहा हूँ अपनी बड़ी अम्मी को लेके, कहाँ पे, हाँ सिलाई वाली आंटी उनके घर पे। तो वो दूर है उनका घर, तो बाइक पे आना पड़ेगा, तो वो तो वीडियो बना नहीं सकती, तो बस मैं ऐसे ही बता रहा हूँ आपको। तो अभी मेरी ताई अम्मी गई थी ना उनके, वो मेरे कज़न के साथ, भाईजान के साथ, तो कोचिंग, तो पेट्रोल डलवा दिया था उन्होंने, तो अभी है पेट्रोल, तो गेट खोलते हैं डायरेक्ट। तो गाइस अभी इतनी सर्दी लग रही थी, मैंने गिलास पहन लिए, देखे अच्छे लगे हैं तो कमेंट्स में बताएं। तो गाइस अभी हम लोग यहाँ पे आए, यहाँ पे बैट बॉल चल रहा है पीछे, और इतनी मुश्किलों से हमें घर मिला है आंटी का। तो गाइस मुझे यहाँ पे आधा घंटा हो गया खड़े हुए, घर मिला था हमें यहाँ पे, और तीन तीन चार चार गलियाँ हमने पूरी पूरी देखी, फिर जाके हमें घर मिला। तो गाइस अभी हम लोग अपनी बुप्पो के आए और यहाँ पे ताला लगा हुआ है। तो गाइस हम आ गए अपने घर में, बाइक चला रहा थी, सर्दी लग रही। और अब वापसी मगरिब में जाएंगे। उनकी जो असल सिलाई करती है वो तो थी नहीं, उनकी बेटी थी, तो पता नहीं क्या उनसे बातें आते करी, मैं तो बाहर खड़ा हुआ था। तो भी मगरिब में फिर जाएंगे। उनकी अम्मी जुम्मा बाजार गई हुई, तो आज जुम्मा बाजार है। बाइक चला रहा ना, सभी लोग मुझे देख रहे, पट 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 आवाज़ आ रही बाइक में से। गाइस वहाँ पे एक साबुत पतंग आके गिरी है, ये लोग बता रहे थे, तो अभी हम उतारेंगे डंडे वंडे से, डंडे पड़े हुए इधर, तो उतारेंगे। तो गाइस सबसे पहले मैंने याला पाइप लिया, फिर याला पाइप, अब याला पाइप सबसे बड़ा, वहाँ से लेकर वहाँ तक उस पतंग को उतारने के लिए, और सर्दी भी लग रही है। तो गाइस वहाँ पे पाइप पहुँच गया है, मगर ऐसे एक हाथ से उतार पकड़ नहीं जा रहा पाइप, तो मैं वीडियो को बंद करता हूँ। तो गाइस पतंग निकल तो गई, मगर धागा अटका हुआ है वहाँ पे, देखें इधर अटका हुआ है धागा। तो गाइस मैंने यहाँ पे अटका के रखी हुई है अपनी पतंग को, मैं फिशिंग कर रहा हूँ <laughs> मैं फिशिंग कर रहा हूँ। देखें यहाँ धागा अटका हुआ है, ना टूट रहा भाई, इतना मजबूत धागा है। मगरिब की भी अजानें होने लग गई। तो गाइस पतंग आ गई, देखिए मान जाइए रहा, और इतनी मुश्किलों से हमने वहाँ से निकाल ली। गाइस आपने देखा या मेरे हाथों से पतंग छूट के चले गई पीछे गली में। अबे यार अच्छी खासी पतंग चले गई, फिर नीचे गली में गिरी होगी। जा रुक जा, मैं भी आ रहा हूँ। ओए क्या हुआ आई यार? यहीं तो आई थी, यहाँ से गई है पतंग। बे यार अच्छी तरह लाइट जला के देखो। तो गाइस इतनी मुश्किलों से हमने पतंग निकाली और फिर वो आके यहाँ से चले गई। और मेरे हाथों से छूट गई, मैं ढील दे रहा एकदम से छूट गई, इतनी तेज हवाई उड़ गई पूरी। तो I hope ये vlog आपको अच्छा लगा। अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, नहीं तो सब्सक्राइब भी करिएगा, क्योंकि बेबी को बेस्ट पसंद है, क्योंकि हर नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको देखने को मिलेगी अगर आप बेल आइकन को ऑल पे कर दीजिएगा। तो आप नए हैं तो सब्सक्राइब करें। Thank you so much watching.
To breathe, just to keep us alive.